अब तक आपने शादी के दौरान हेलिकॉप्टर को देखा होगा या यूं कहलें कि देखा होगा कि दूला दूलन हेलिकॉप्टर से अपने गाउं या अपने घर पहुंचते हैं। लेकिन आज की जो खबर है वो इनसे थोड़ी से अलग है। महाराष्ट्र के पुणे जले में किसान ने अपनी पोती का स्वागत बेहुद अलग अन्दाज में किया. तस्वीर में आप हेलिकॉप्टर दिख रहे होंगे। जी हाँ, इसी हेलिकॉप्टर में आई महाराष्ट्र के किसान की पोती। किसान अपनी पोती के जन्म से इतना खोश हुआ कि उसने पोती को घर लाने के लिए हेलिकॉप्टर बुक कर लिया घर में बेटी का जन्म होने पर किसान ने अपनी खुशी दिखाई और नवजात का हेलिकॉप्टर से घर लाकर भव्य स्वागत किया किसान ने पोती के साथ-साथ बहु का भी धूम-धाम से स्वागत किया पुडे जले के बाले बाड़ी के रहने वाले किसान अजीत पांडूरंग बलवटकर ने बच्ची को अपनी नानी के यहां से दादा के घर लाने के लिए हेलिकॉप्टर किराये पर लिया बच्ची के नाना का घर पुडे जले के शिवालवाडी में है पूरा परिवार नए महमान के स्वागत के लिए पहुचा और हेलिकॉप्टर से बच्ची को उतार कर घर लाया गया यही नहीं घर पर बच्ची के स्वागत का पूरा इंतिजाम था पूरी गली को सजाया गया आतश बाजी के साथ घर में बच्ची का दाखिला हुआ इसके तस्वीरें जैसे ही सोशल मीडिया पर वाइरल हुई लोगों ने इस कदम की सराहना की जाहिर है जिस देश में ब्रून हत्या जैसे पाप हो रहे हैं वहाँ पर इस तरह की की खबरें संदेश दे जाती हैं देश में अभी भी बेटियों के जन्म को लेकर लोगों के मन में अलग-अलग धारणा आये हैं लेकिन ज़रा सोचिये इस किसान की मान सिकता कि अपनी पोती के स्वागत के लिए किसान ने एक हेलिकॉप्टर को बुक कर लिया ऐसे में पुणे के बलवड़कर मिसाल हैं जिन्होंने अपने घर में बेटि के जन्म को किसी तिवहार से कम नहीं समझा NBT Online के रिपोर्ट झाल झाल